सो हेलो एवरीवन, सो मेरा नाम है गौरव। सो I hope आप सारे लोग बहुत अच्छे होंगे। सो गाइस, ऑलरेडी आपने थंबनेल में देख लिया होगा कि हम लोगों के लिए ना एक बुरी खबर आई है। बुरी खबर तो है ही, साथ ही साथ एक अच्छी खबर भी है, जो कि मैं आपको इस वीडियो में दोनों चीजें बताने वाला हूं। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा क्योंकि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं देने वाला हूं आप लोगों को, ठीक है। सो गाइस देखो, जैसा कि आपको पता है कि अभी तक हम फॉरएवर के अंदर किसी भी प्रोस्पेक्ट की ज्वाइनिंग और केवाईसी को कंप्लीट करने के लिए ना हम माई फॉरएवर इंडिया एप्लीकेशन का इस्तेमाल करते थे, राइट। बट अब से आप लोग जो है my forever India application के थ्रू किसी भी प्रोस्पेक्ट की ज्वाइनिंग और केवाईसी जो है आप नहीं कर पाओगे, क्योंकि फॉरएवर लिविंग प्रोडक्ट्स कंपनी ने एक अनाउंसमेंट करी है कि 5 अक्टूबर के बाद से जो है ज्वाइनिंग का प्रोसेस और केवाईसी का जो प्रोसेस है my forever India application के थ्रू वो परमानेंटली डिसेबल कर दिया जाएगा। मतलब अब 5 अक्टूबर के बाद से जो है आप किसी भी प्रोस्पेक्ट की ज्वाइनिंग और केवाईसी जो है ना आप नहीं कर पाओगे, क्योंकि जो my forever India application के अंदर जो फैसिलिटी थी ज्वाइनिंग और केवाईसी करने की वो हमेशा के लिए परमानेंटली बंद कर दिया जाएगा। सिर्फ आप my forever India application के थ्रू आप सिर्फ और सिर्फ प्रोडक्ट्स की आप ऑर्डर कर सकते हो, किसी की 2cc कर सकते हो, अपने आईडी पे आप प्रोडक्ट्स की परचेजिंग कर सकते हो, जैसे आप पहले करते थे सेम आप अभी भी आप प्रोडक्ट्स की आप ऑर्डर कर सकते हो। सिर्फ और सिर्फ ज्वाइनिंग और केवाईसी जो है आप उस एप्लीकेशन के थ्रू नहीं कर पाओगे, क्योंकि परमानेंटली 5 दिसंबर के बाद डिसेबल कर देगी कंपनी, ठीक है। तो यार देखो, ये तो थी बुरी खबर जो कि अभी मैंने आपको बता दिया, और एक्चुअल में ये बुरी खबर है क्योंकि यार my forever India application के थ्रू ना लोगों की ज्वाइनिंग करना और केवाईसी करना काफी ज्यादा आसान होता था, राइट। आप लोगों को भी मुझे पता है बहुत ज्यादा आसान लगता था, है ना, ज्वाइनिंग करना और केवाईसी करना। बट फॉरएवर देखो एक ऐसी कंपनी है यार जो हमेशा ना अपने आप को अपडेट करती है, ठीक है, टाइम टू टाइम अपडेट करती है। बहुत ऐसे रेयर कंपनी है जो हमेशा टाइम के अकॉर्डिंग अपने आप को अपडेट करती है, ठीक है। तो फॉरएवर ने अगेन एक अपडेट लाया है ज्वाइनिंग और केवाईसी को लेकर, ठीक है। वो अपडेट और वो न्यू एक्सपीरियंस क्या है कि अब हम किसी भी प्रोस्पेक्ट की ज्वाइनिंग और जो केवाईसी है ना हम my forever India application के थ्रू तो नहीं कर सकते, बट अब हम किसी भी प्रोस्पेक्ट की ज्वाइनिंग और केवाईसी जो है foreverliving.com, जो फॉरएवर कंपनी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, अब हमें उस वेबसाइट के थ्रू लोगों की ज्वाइनिंग और केवाईसी को कंप्लीट करना होगा, ठीक है, जो कि अब आगे 6 अक्टूबर से आगे कंटिन्यू होगा। आपको उसी ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू जो है लोगों की ज्वाइनिंग और केवाईसी करनी होगी, ठीक है। और इस वेबसाइट का एक सबसे बड़ा फायदा यह है कि इस वेबसाइट से हम ज्वाइनिंग और केवाईसी तो कंप्लीट कर ही सकते हैं, साथ ही साथ ज्वाइनिंग करने के टाइम पे हम अपने प्रोस्पेक्ट के बैंक डिटेल्स को भी अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। आप उसको स्किप भी कर सकते हो या फिर उसी टाइम पे चाहो तो आप बैंक डिटेल्स को भी अपडेट कर सकते हो। अभी तक क्या होता था कि हम पहले ज्वाइनिंग करते थे और बाद में जो है हम बैंक डिटेल्स को अपडेट कर देते, ठीक है। लेकिन अब क्या है कि इस वेबसाइट के थ्रू आप ज्वाइनिंग प्लस केवाईसी प्लस आप अपना बैंक डिटेल्स भी जो है एट the time पे आप ऐड कर सकते हो, ठीक है। तो ये एक सबसे बड़ा फायदा होने वाला है वेबसाइट के थ्रू ज्वाइनिंग करने से, ठीक है। अभी आपके माइंड में चल रहा होगा कि सर ये जो आप बता रहे हो कि वेबसाइट के थ्रू हमें लोगों की ज्वाइनिंग करनी होगी या केवाईसी करनी होगी, तो ये कब से अप्लीकेबल होगा? तो ये चीज अप्लीकेबल होगी 6 अक्टूबर से, क्योंकि 5 अक्टूबर को ही जो है my forever India application के थ्रू ज्वाइनिंग और केवाईसी का जो फैसिलिटी है वो डिसेबल हो जाएगा। तो 6 अक्टूबर से जो है आपको my forever India application के जो मेन वेबसाइट है foreverliving.com, ठीक है, उसके अंदर जाके जो है आपको किसी भी प्रोस्पेक्ट की ज्वाइनिंग और केवाईसी करनी होगी, ठीक है।
अभी आपके माइंड में चल रहा होगा कि सर ठीक है, आपने ये तो बता दिया कि वेबसाइट के थ्रू ज्वाइनिंग करना है, बट ये सर ये करना कैसे होगा मुझे तो पता ही नहीं है। I know मुझे पता है कि ये आपको अभी नहीं पता होगा क्योंकि अभी ये न्यू एक्सपीरियंस है, न्यू अपडेट है, तो ये बहुत सारे लोगों को नहीं पता है कि इस वेबसाइट के थ्रू हमें लोगों को किस तरीके से ज्वाइनिंग करवाना है, किस तरीके से लोगों की केवाईसी करनी है, ये बिल्कुल भी नहीं पता। Don't worry, अभी बहुत जल्द मैं इसके ऊपर एक वीडियो लाने वाला हूँ जिसमें मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ कि आप foreverliving.com website के थ्रू आप किसी की भी ज्वाइनिंग कैसे कर सकते हो, केवाईसी कैसे कर सकते हो, बैंक डिटेल्स कैसे अपडेट कर सकते हो, सारी चीजें मैं डिटेल्स में बताने वाला हूँ, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो इसी के ऊपर आने वाली है। तो तब तक के लिए अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से आप सब्सक्राइब कर लो, ताकि अभी जो मेरी न्यू वीडियो आने वाली है ज्वाइनिंग के ऊपर, वो वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए, ठीक है। So till the time, wish you good health and forever success.